नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल aur Study पे। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालना सीखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, चक्रवृद्धि ब्याज। अगर आपको साधारण ब्याज निकालना नहीं आता है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहां पर क्लिक करके आप साधारण ब्याज निकालना सीख सकते हैं। उसके बाद आता है चक्रवृद्धि ब्याज। तो यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो चलिए क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ लेते हैं। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं क्या कह रहा है। एक हज़ार रुपये के, मान लीजिए कि एक हज़ार रुपये आप कहीं से उधार लेते हैं, कहीं से कर्जा लेते हैं। एक हज़ार रुपये के चार प्रतिशत की दर से यानी दो सालों का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। यानी एक हज़ार रुपये है, चार प्रतिशत की दर है, दो सालों का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। यानी एक हज़ार ये क्या है, जो हम कर्जा लेते हैं शुरुआत में उसको मूलधन बोलते हैं, यानी पुराना वाला धन को मूलधन बोलते हैं। और यहाँ पर दर है कितना, चार प्रतिशत, और समय क्या है तो दो सालों का समय है, यानी दो सालों का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि एक साल का चक्रवृद्धि ब्याज नहीं लगता है, क्योंकि एक साल में चक्र चक्रवृद्धि ब्याज निकलता ही नहीं है। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक हज़ार का यहाँ पर चार प्रतिशत निकालेंगे। तो चलिए सबसे पहले एक हज़ार का चार प्रतिशत निकालते हैं। लिखेंगे यहाँ पे solution according to the question. हमको एक हज़ार का क्या चार प्रतिशत निकालना है, तो यहाँ पे चार प्रतिशत कर देंगे। तो यहाँ पे एक हज़ार लिख लेंगे, का का मतलब होता है गुना, चार प्रतिशत है तो चार लिख लेंगे। प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, यानी यहाँ पर एक प्रतिशत रहे तो एक बटे सौ, दो प्रतिशत रहे तो दो बटे सौ, तो चार प्रतिशत है, तो यहाँ पे चार बटे में सौ हो जाएगा। I hope कि आपको पहले से प्रतिशत निकालना आता होगा। तो यहाँ पर इतना करने के बाद आपको क्या करना है, ये इस दो जीरो से ये वाला ऊपर दो जीरो कैंसिल कर देना है। दस का गुना करेंगे चार में हो जाएगा चालीस, समझ रहे हैं। अब ये तो एक हज़ार का चार प्रतिशत यहाँ पर हमारा कितना रुपए निकल कर आ गया, चालीस रुपए निकल कर आ गया है। हमको क्या करना है, चक्रवृद्धि ब्याज दो सालों का निकालना है। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक वर्ष, एक वर्ष का हमको ब्याज कितना लग रहा है, तो एक वर्ष का हमको यहाँ पर चालीस रुपये ब्याज लग रहा है। और दूसरे वर्ष में हमारा ब्याज कितना होगा, तो यहाँ पर हम दो लाइनें खींचेंगे। दूसरे वर्ष में हम दो लाइनें खींचेंगे, एक वर्ष में चालीस और दूसरे वर्ष में भी ये, ये वाला तो चालीस ही लगेगा। लेकिन ये जो चक्रवृद्धि ब्याज है ना, तो हमको इस कंडीशन में क्या करना होता है, इस चालीस का यहाँ पर कितना प्रतिशत का रहा है, चार प्रतिशत, तो इस चालीस का चार प्रतिशत निकाल कर यहाँ पर लिखना है। तो चलिए चालीस का हम यहाँ पर चार प्रतिशत निकाल लेते हैं। चालीस गुने चार प्रतिशत यानी चार बट्टे में क्या सौ हो जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चार चौके सोलह और दस से डिवाइड करेंगे एक दशमलव छः आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एक दशमलव छः आ जाएगा, यानी चालीस का चार प्रतिशत एक दशमलव छः हो गया। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक दशमलव छः लिख देंगे, एक दशमलव छः लिख दिया। अब ये एक वर्ष का इतना ब्याज हो गया और दूसरा वर्ष यानी चक्रवृद्धि ब्याज का दूसरे वर्ष में तो इतना लगेगा, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज है तो ये एक पॉइंट छः यानी एक रुपये साठ पैसा बढ़ जाएगा। तो अब हमको कितना रुपये टोटल देना होगा, तो ये इसको क्या करेंगे, सभी को जोड़ लेंगे। तो चालीस में चालीस जोड़ेंगे अस्सी रुपये प्लस एक पॉइंट छः, इसको जोड़ेंगे तो इक्यासी पॉइंट छः रुपये और यही हो गया आपका आंसर। यानी एक हज़ार रुपये के चार प्रतिशत की दर से दो सालों का ब्याज इक्यासी पॉइंट छः यानी इक्यासी रुपये साठ पैसा होगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि चक्रवृद्धि ब्याज निकालते कैसे हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर तीन वर्ष दिया रहे तो यहाँ पर तीन वर्ष कर देंगे और यहाँ पर एक लाइन यहाँ, एक लाइन यहाँ और एक लाइन यहाँ, यानी तीन इस तरह लाइनें खींचेंगे और ये तो सेम रहेगा और इसका हम प्रतिशत निकाल कर यहाँ पर सभी को जोड़ देंगे और जो आंसर आएगा हमारा प्रतिशत का आंसर हो जाएगा। सो गाइज I hope कि इस वीडियो में आप प्रतिशत निकालना सीख गए होंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज निकालना सीख गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। उससे क्या फायदा होगा कि जब भी मैं इस तरह का न्यू वीडियो अपलोड करूंगा उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी तैयारी चलती रहेगी। तो चलिए मिल लेते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।